22 जुलाई को OnePlus India में अपनी नोर्ड सीरीज का तीसरा स्मार्टफोन लॉन्च करने वाला है, OnePlus Nord 2। पहला स्मार्टफोन एक साल पहले लॉन्च किया था, दूसरा स्मार्टफोन एक महीने पहले लॉन्च किया है और अब तीसरे स्मार्टफोन की तैयारी चल रही है। अमेजॉन के ऊपर उसका लैंडिंग पेज अवेलेबल हो चुका है। 22 जुलाई को उसका लॉन्च इवेंट है और ये इंडिया में परचेसिंग के लिए 26 जुलाई को अमेजॉन की प्राइम डे सेल में अवेलेबल हो जाएगा। अब 22 जुलाई को ये स्मार्टफोन यूरोप और इंडिया दोनों में ही लॉन्च होने वाला है, लेकिन अभी तक उसके Specifications के बारे में ऑफिशियली OnePlus ने और अमेजॉन ने कुछ भी कंफर्म नहीं किया है। इंडिया में जिस प्राइस पॉइंट पर OnePlus OnePlus Nord 2 को लॉन्च करेगा उसके बारे में हम बात करेंगे वीडियो के आखिरी में। तो अगर आपको सिर्फ OnePlus Nord 2 की प्राइस के बारे में जानना है तो आप यहां पर डायरेक्ट स्किप कर सकते हैं, और अगर आपको परफॉर्मेंस के बारे में जानना है, नए प्रोसेसर के बारे में जानना है, बाकी सारी चीजों के बारे में जानना है तो आप पूरी वीडियो देख सकते हैं, जैसा आपका मन करे। तो यहां पर सबसे पहले हम बात करने वाले हैं OnePlus Nord 2 के प्रोसेसर के बारे में, क्योंकि प्रोसेसर जो है इस बार नया इंट्रोड्यूस किया गया है Dimensity 1200 आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के साथ। आपने सही सुना, OnePlus का ये पहला स्मार्टफोन है जिसमें स्नैपड्रैगन का प्रोसेसर ना हो के MediaTek का प्रोसेसर यूज किया जा रहा है, क्योंकि नोर्ड सीरीज को जो है अफोर्डेबल बनाने की कोशिश करता है OnePlus, अगर OnePlus की माने तो। अब MediaTek की माने तो इस प्रोसेसर की जो खास बात ये है, ये गेमिंग परफॉर्मेंस और कैमरा परफॉर्मेंस दोनों को ही बूस्ट करता है, साथ ही पावर कंजप्शन भी इसका बहुत अच्छा है। Realme XT में भी सेम प्रोसेसर आपको देखने को मिलता है, लेकिन जरूरी नहीं है कि OnePlus के और Realme के स्मार्टफोन्स में आपको परफॉर्मेंस वो प्रोसेसर सेम देगा। आजकल जो है स्मार्टफोन कंपनीज बहुत ज्यादा ही स्मार्ट हो गई हैं और चीटिंग करने लग गई हैं। हाल ही में बेंचमार्क ऐप्स जो हैं उनमें से OnePlus को ब्लैकलिस्टेड कर दिया गया था, क्योंकि OnePlus 9 Pro के जो AnTuTu scores हैं यानी कि बेंचमार्क स्कोर्स हैं वो तो बहुत ज्यादा थे, लेकिन जब रियल लाइफ सिनेरियो में हमने चेक किया तो उसकी जो परफॉर्मेंस है वो उतनी अच्छी नहीं आई। सबको पता है ये बात, OnePlus 9 Pro की परफॉर्मेंस कैसी है। तो अब वो जो डिफरेंस था ऐसा क्यों हुआ? जो प्रोसेसर OnePlus ने यूज किया था वो, वो प्रोसेसर 100% अपना यूटिलाइजेशन नहीं कर पा रहा था उस स्मार्टफोन में। लेकिन जैसे ही आप बेंचमार्क ऐप को स्कोर जानने के लिए रन करोगे ना, तो उसकी जो 100% यूटिलाइजेशन है वो स्टार्ट हो जाएगी। फिर वो अपनी फ्लैगशिप लेवल पे जाके आपको स्कोर्स दिखाएगा, जबकि परफॉर्मेंस उसकी लो रहेगी। ऐसा क्यों किया जाता है कि, अ, 60-70% तक ही जो यूटिलाइजेशन करने देता है आपको कोई भी स्मार्टफोन उस प्रोसेसर का, क्योंकि फिर बाद में जो है थर्मल इश्यूज आने लग जाते हैं, तो उन थर्मल इश्यूज की वजह से हीटिंग होने लग जाती है, बैटरी खराब हो जाती है, तो उन चीजों से बचने के लिए ऐसा किया जाता है। लेकिन यहाँ पर प्रॉब्लम ये नहीं है कि उसका यूटिलाइजेशन पूरा नहीं किया जा रहा, प्रॉब्लम ये है कि आप ये जो है अंततः स्कोर्स में कुछ दिखा रहे हो, फिर रियल लाइफ में कुछ देखने को मिल रहा है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। लेकिन हाँ, Dimensity 1200 काफी अच्छा प्रोसेसर है, स्नैपड्रैगन की 800 सीरीज जो है उससे डायरेक्ट कंपीट करता है, तो उम्मीद की जाती है कि काफी अच्छी गेमिंग परफॉर्मेंस, कैमरा परफॉर्मेंस, बैटरी ऑप्टिमाइजेशन, ये सब चीजें हमें देखने को मिलेंगी OnePlus Nord 2 में। OnePlus Nord 2 में आपको बैक में ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा। अब गौरतलब बात यह है कि जो OnePlus 9 Pro में अल्ट्रा वाइड लेंस यूज किया गया था वो था सोनी का I M X seven double six sensor, पचास मेगापिक्सल का जो अल्ट्रा वाइड सेंसर था वो। इसमें जो प्राइमरी सेंसर यूज किया जा रहा है वो सोनी का I M X seven double six पचास मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर है। मतलब क्या पुराने माल को दोबारा यूज कर रहे हो क्या? वहीं साथ ही में आपको 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड लेंस देखने को मिलेगा, 3 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर देखने को मिलेगा। फ्रंट का जो सेल्फी शूटर है वो 32 मेगापिक्सल का होगा और एकदम साइड में कर दिया गया उसको, लेफ्ट साइड में सिंगल पंच होल आपको देखने को मिलेगा। बैटरी कंपार्टमेंट के बारे में ही सेम सेम कुछ बोलना पड़ेगा। पिछला जो स्मार्टफोन था OnePlus Nord CE 5G, उसमें जो बैटरी यूज की गई थी पैंतालीस सौ एम एच की, सेम बैटरी इसमें है, तो पैंतालीस सौ एम एच की बैटरी देखने को मिलेगी। 30 वोट का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट आपको यहां देखने को मिलेगा। डिट्टो वही चीजें उठा के कॉपी पेस्ट कर दी गई हैं। 5G के कितने बैंड्स का सपोर्ट है ये भी अभी तक क्लियर नहीं हुआ है, इसके बारे में कोई इंफॉर्मेशन मार्केट में अवेलेबल नहीं है। अब डिजाइन के बारे में बात करें तो कुछ नया नहीं है, OnePlus 9 सीरीज से ही इंस्पायर्ड है पूरा, बस बैक में जो ट्रिपल कैमरा सेटअप है उसकी डिजाइन के साथ थोड़ी बहुत छेड़छाड़ की गई है। फाइनली जिस चीज का सबको इंतजार था, सब जानना चाहते हैं कि इंडिया में OnePlus Nord 2 की जो स्टार्टिंग प्राइस है वो कितने रुपए होगी। तो OnePlus की जो अपर लेवल है वो चालीस हजार से स्टार्ट हो जाती है। OnePlus 9R की प्राइस जो है चालीस हजार रुपए से स्टार्ट है। OnePlus Nord CE 5G पच्चीस हजार रुपए के आसपास आता है। OnePlus Nord भी पच्चीस हजार रुपए के आसपास आता है। जो पिछला स्मार्टफोन था वो सत्ताईस हजार, छब्बीस हजार के आसपास लॉन्च हुआ था। OnePlus वाली बहुत ज्यादा स्मार्ट है। तीस हजार रुपए वाली जो ये रेंज है ये बहुत खाली है, तो तीस से पैंतीस के बीच में इसको खेलेंगे। तो स्टार्टिंग प्राइस जो है वो मेरी प्रेडिक्शन ये है कि तीस हजार रुपए जो बेस वेरिएंट होगा OnePlus Nord 2 का वो होगा, और उसके बाद में तैंतीस हजार और पैंतीस हजार तक जा सकते हैं ये लोग। यहां पर आपको तीन वेरिएंट में देखने को मिलेगा, छह जीबी रैम, आठ जीबी रैम और बारह जीबी रैम। तो अब फाइनल वर्डिक्ट के बारे में बात करते हैं कि ये स्मार्टफोन कैसा है, कैसी वैल्यू फॉर मनी देगा और क्या आपको ये परचेज करना चाहिए। तो देखो, पहले वाले दिन तो तुम भूल ही जाओ कि OnePlus कभी जो है रेवोल्यूशन लाती थी प्राइस के अंदर, जो specifications देती थी। आज के टाइम पे है ना, जितनी प्राइस आप पे कर रहे हो उतने का स्मार्टफोन आपको मिलता है। तो ये जो स्मार्टफोन है जितनी प्राइस के हिसाब से, जितनी प्राइस आप दोगे उस हिसाब से आपको ठीक-ठाक specifications देखने को मिलेंगे। बहुत सारी लीक्स जो करती हैं वेबसाइट्स उनके ऊपर सजेस्ट किया जा रहा है कि सत्ताईस हजार रुपए के आसपास आता है, लेकिन उनकी एक्यूरेसी 40% है प्राइस एक्यूरेसी, क्योंकि वो सप्लाई चेन में ज्यादा बिलीव रख, मतलब सप्लाई चेन का काम है, तो प्राइस प्रेडिक्शन उनका मतलब इतना भरोसा किया नहीं जा सकता। OnePlus Nord 2 की रामायण को यही समाप्त करते हैं, और क्योंकि समय ज्यादा हो गया और वीडियो बहुत ज्यादा बड़ी बन गई है, इसलिए बस आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में, टिल then bye bye.